Hello my dear friends, today we will continue our programming series further, so let's get started. पिछली वीडियो में हमने हेलो वर्ल्ड प्रोग्राम किया था और आज हम आगे चलने वाले हैं अपने सेकंड प्रोग्राम की तरफ, जो कि रहने वाला है वेरिएबल्स के बारे में कि वेरिएबल्स क्या होते हैं, किस तरीके से जो हम वेरिएबल्स को क्रिएट कर सकते हैं, उनको जो है प्रिंट कर सकते हैं और इनकी वैल्यूज़ को जो है कैसे चेंज कर सकते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि वेरिएबल्स क्या होते हैं। फ्रेंड्स, वेरिएबल्स यूज़र डिफाइंड और यूज़र रीडेबल कस्टम नेम्स होते हैं जो मेमोरी लोकेशन में असाइंड होते हैं और एक वैल्यू को होल्ड रखते हैं जिसे हम कभी भी मॉडिफाई या बहुत बार जो है उसको यूज़ कर सकते हैं अपने प्रोग्राम के अंदर। सिंपल भाषा में समझाया जाए तो वेरिएबल एक तरह से कंटेनर होते हैं जो डाटा को स्टोर करते हैं, जैसे कि कोई नंबर या फिर करैक्टर। थोड़ा सा और ब्रीफ कर देता हूँ मैं वेरिएबल्स के बारे में आप लोगों को। c programming language में कुछ स्पेसिफाइड कीवर्ड्स रहते हैं जो कि हम अपने वेरिएबल्स के नेम में जो है उनको यूज़ नहीं कर सकते। उनका नीचे जो है आप लोगों को दिख भी पा रहा होगा जो कीवर्ड्स हैं, तो इन कीवर्ड्स को जो हम अपने वेरिएबल्स नेम में जो है यूज़ नहीं कर सकते। वेरिएबल्स डिक्लेयर करने का सिंटैक्स जो है वो भी नीचे दिख रहा होगा आप लोगों को। तो चलिए अब हम अपने प्रोग्राम की ओर चलते हैं और प्रोग्राम जो है अपना क्रिएट कर लेते हैं। नाम कुछ भी दे सकते हो आप, जो भी आपको कंफर्टेबल लगे। तो हम देख लेते हैं print variables, यहाँ पे print variables dot C extension डालेंगे, यहाँ पे सी पे काम कर रहे हैं तो। और जो सी का बेसिक स्ट्रक्चर रहता है, जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों को बताया था, तो सेम स्ट्रक्चर रहने वाला है आज भी और आगे वाले प्रोग्राम्स में भी जो है सेम स्ट्रक्चर रहेगा। तो उसको जो है मैं लिख देता हूँ फटाफट यहाँ पे। तो ये जो है बेसिक स्ट्रक्चर है हमारे किसी भी एक सी प्रोग्राम का। तो चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। जब भी कोई वेरिएबल डिक्लेयर किया जाता है तो सी कंपाइलर कोई भी एक रैंडम और गार्बेज वैल्यू उसमें स्टोर कर देता है। सपोज हमने कोई भी एक वेरिएबल डिक्लेयर किया, लाइक इंटीजर टाइप का हमने एज वेरिएबल जो है डिक्लेयर कर दिया और इसमें कोई भी वैल्यू जो हमने असाइन नहीं की, तो अब सी कंपाइलर क्या करेगा, इस एज में जो है अपनी मर्जी से कोई भी एक रैंडम वैल्यू या गार्बेज वैल्यू जो है इसमें स्टोर कर देगा। इसका मैं दिखा भी देता हूँ आपको प्रिंट करके, ये देखिए print F percent T age semicolon, और देखिए इसको रन करके दिखाता हूँ आप लोगों को। तो ये देखिए आउटपुट में आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जो एज का आउटपुट हमें मिला वो 617 मिला है। It means compiler, क्योंकि इसमें कोई भी वैल्यू असाइन हमने नहीं की, लेकिन इसमें फिर भी वैल्यू है।
क्योंकि सी कंपाइलर ने क्या किया, इसमें कोई भी एक गार्बेज वैल्यू उठा के रख दी है। तो चलिए इसका मैं प्रोसेस अब आपको आगे बताता हूँ। सिंटेक्स आप लोगों को मालूम हो चुका है कि किस तरीके से आपने जो है यूज़ करना है। और थोड़ा सा ये देख लेते हैं कि जो हमारे वेरिएबल्स के नेम रहते हैं clanguage में, उनके कुछ रूल्स रहते हैं कि किस तरीके से उनको जो है डिफाइन किया जाता है, डिक्लेयर किया जाता है। तो वेरिएबल को डिक्लेयर करने से पहले हमने कुछ बातों का ध्यान रखना है, जैसे कि किसी भी वेरिएबल में लेटर्स, अल्फ़ाबेट, नंबर्स या अंडरस्कोर हो सकता है वेरिएबल के फर्स्ट पोजीशन पर। कोई भी वेरिएबल स्पेशल करैक्टर या स्पेस से शुरू नहीं हो सकता, या कोई भी जो स्पेसिफाइड या प्री डिफाइंड कीवर्ड्स हैं उनको वेरिएबल जो है कंसिडर नहीं किया जाएगा। और ये देखिए मैंने एक एग्जांपल डाला है नीचे आप लोगों के लिए कि कौन से जो है वैलिड और इनवैलिड variables नेम है, तो इसको देख के थोड़ा सा आपको और क्लियरिटी मिल जाएगी। तो चलिए अब जो है वेरिएबल्स को डिक्लेयर कर लेते हैं अब अपना सिस्टम पे कि किस तरीके से जो है ये काम करने वाले हैं। अभी देखिए मैंने जैसे कि किया था यहाँ पे इंटीजर एज, then print किया था मैंने एज को। तो एज जो है एक वेरिएबल है इंटीजर टाइप का, और इंट जो है एक डाटा टाइप है। अब जो एज में जो वैल्यू आ सकती है वो आ सकती है कोई भी इंटीजर वैल्यू, लाइक कोई भी न्यूमेरिकल वैल्यू, लाइक माइनस एक, जीरो, दो, तीन, चार, पाँच, थर्टी फाइव, फोर्टी, फिफ्टी। तो इस तरीके की जो वैल्यू जो है इंटीजर में आ सकती है, क्योंकि हमने जो डाटा टाइप लिया है वो इंटीजर टाइप का लिया है। datatypes भी मैं थोड़ा सा और आगे बताऊंगा आप लोगों को। फिलहाल जो है इंटीजर को देख लेते हैं हम। अब सपोज एज में जो हम अपनी वैल्यू असाइन कर देते हैं यहीं पे एज 25। इससे पहले हमने कोई वैल्यू असाइन नहीं कर, कर रखी थी, तो उसी कंपाइलर ने क्या किया, अपनी मर्जी से कोई भी एक वैल्यू इसमें डाल दी। लेकिन हमने क्या किया, अब इसमें वैल्यू जो है असाइन कर दिया 25। अगेन इसको जो है हम रिकम्पाइल करते हैं और इसका अब जो है आउटपुट देखते हैं क्या आता है। तो आउटपुट आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ये 25 मिल रहा है यहाँ पे। अगेन एक बार इसको फिर से रन कोड कर लेते हैं ताकि टर्मिनल में जो आपको आउटपुट मिल सके। ये देखिए पहले का आउटपुट हमारा 617 था, अगेन अब हमें जो आउटपुट मिल रहा है वो मिल रहा है 25, क्योंकि हमने जो वैल्यू है साइन इस पर जो है कर दी है और प्रिंट भी हमने इसको जो साथ के साथ करके देख लिया है। अब थोड़ा सा मैं आपको और बता देता हूँ कि हमने प्रिंट एफ फंक्शन की मदद से जो है इसको प्रिंट किया है। अब प्रिंट एफ फंक्शन क्या करता है हमारा, किसी भी पार्ट को जो है प्रिंट एफ फंक्शन के अंदर डबल, डबल कोटेशन मार्क्स के अंदर होता है उसको प्रिंट करने का काम करता है जो भी उसके अंदर होता है। पर हमने यहाँ पे क्या यूज़ किया है, परसेंट डी यूज़ किया है डबल कोटेशन मार्क्स के अंदर। अब ये क्या है, परसेंट डी। परसेंट डी एक फॉर्मेट स्पेसिफायर है जो कि इंटीजर वैल्यूज़ को जो है प्रिंट करने के लिए मदद करता है, जिसकी वजह से हमें जो है एज की जो है वैल्यू हमें मिल सकी है 25। अब थोड़ा सा जो है datatypes के बारे में पढ़ लेते हैं कि datatypes होते क्या हैं।
डिस्प्ले पे आपको मिल भी रहा होगा, थोड़ा सा मैं ब्रीफ भी कर देता हूँ आपको। इंटीजर डाटा टाइप में जो है मैंने पहले ही बताया आप लोगों को, न्यूमेरिकल वैल्यूज़ रहती है without decimal point, like minus two, minus four, three, one, zero, twenty five, forty five, sixty, hundred, two hundred, three hundred etcetera. इस तरीके से जो है इंटीजर टाइप वैल्यूज़ रहती है। देन उसके बाद आता है फ्लोट वैल्यूज़ या फ्लोट डाटा टाइप या कह सकते हैं डबल डाटा टाइप। जो फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स रहते हैं डेसिमल के साथ में, सपोज 34.9, 98.2, 1.2, जिसमें भी डेसिमल पॉइंट रहता है, जिस भी वैल्यू में डेसिमल पॉइंट रहता है वो हमारी क्या रहती है, डबल डाटा टाइप की वैल्यूज़ होती है वो हमारी। देन इसके बाद आता है थर्ड नंबर पर character type, character data type. Character data type में क्या रहते हैं हमारे करेक्टर्स और स्पेशल करेक्टर्स रहते हैं जिनकी मदद से हम उनको प्रिंट कर सकते हैं सिंगल इन्वर्टेड कोमाज के साथ में। तो उसको मैं भी प्रिंट करके दिखाऊंगा भी सही आपको कि किस तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए अब आप लोगों को मैं ना बारी बारी से सभी को प्रिंट करके दिखा देता हूँ। अभी यहाँ पे हमने ये प्रिंट किया है एज को। देन इससे आगे जो है हम अपना डबल डाटा टाइप ले लेते हैं, डबल सैलरी, और इसकी वैल्यूज़ भी असाइन कर देते हैं 45 सेमी कोलन, और अगेन इसको प्रिंट कर देते हैं अब हम। लेकिन जो इसका फॉर्मेट स्पेसिफायर रहेगा वो चेंज हो जाएगा, क्योंकि डबल जो फ्लोटिंग वैल्यूज़ रहती है हमारी, डबल डाटा टाइप जो रहती है, इसको प्रिंट करने के लिए हम यहाँ पे परसेंट एल एफ का यूज़ करेंगे और एज की जगह जो वेरिएबल है हमारा सैलरी आ जाएगा, क्योंकि सैलरी को जो हमने प्रिंट करना है, अदरवाइज़ तो एरर देगा ये। तो इसके बाद जो है अब हम चलते हैं करेक्टर variables की तरफ। तो एक करेक्टर वेरिएबल क्रिएट कर लेते हैं हम अपना, C H A R space alphabet. Alphabet जो है हमारे वेरिएबल का नाम है और इसमें भी जो है एक वैल्यू को जो है साइन कर देते हैं सिंगल इन्वर्टेड कॉमास के अंदर ए, देन सेमीकोलन, और इसको भी जो है हम प्रिंट कर देंगे यहाँ से डायरेक्ट। इसका प्रिंट करने के लिए इसमें भी फॉर्मेट स्पेसिफायर रहेगा परसेंट सी। करेक्टर वैल्यूज़ को जो है प्रिंट करने के लिए हमारा जो फॉर्मेट स्पेसिफायर रहता है वो रहता है परसेंट सी, देन कॉमा और अल्फ़ाबेट वैल्यू को जो है यहाँ पास कर देंगे। देन ये स्पेलिंग थोड़ा सा गलत हो गया, इसको ठीक कर लेते हैं अल्फ़ाबेट, और यहाँ भी अल्फ़ाबेट। तो ये देखिए आप लोग, तो इस तरीके से जो है हमने सभी के सभी datatypes को है प्रॉपर लिख लिया है और इनका जो है आउटपुट भी हमें मिल जाएगा, वो भी हम देख लेते हैं। अभी डीबग करेंगे अगेन, तो डीबगिंग जो है कंप्लीट हो गई है, लेकिन इसने क्या किया है कि आउटपुट जो है इसने एक ही लाइन में दे दिया। ये देखिए आप लोग पच्चीस पैंतालीस पॉइंट जीरो एंड ए। तो अलग-अलग लाइन में आउटपुट लेने के लिए जो रहता है हम यूज़ करते हैं बैकवर्ड स्लैश एन, यहाँ भी बैकवर्ड स्लैश एन। जो भी आउटपुट आपको अगली लाइन में चाहिए जस्ट आप बैकवर्ड स्लैश एन करते जाइए और आउटपुट जो आपको नेक्स्ट लाइन में मिल जाएगा। ये देखिए अब इसने जो है परफेक्टली जो है अलग अलग तरीके से जो इसने आउटपुट दिया है अलग अलग लाइन में, twenty five, forty point five, forty five point zero A. तो देखिए तो इस तरीके से जो है हमें अपना अलग अलग वैल्यू जो है मिला है। तो इसके साथ साथ जो है हम अपने वेरिएबल्स का जो वैल्यू है उसको चेंज करके देखते हैं एक बार क्या रहता है। लाइक एज ट्वेंटी फाइव था हमारा, यहाँ पे हम इसको थर्टी कर देंगे और जो सैलरी था हमारा फोर्टी फाइव था उसको बढ़ा के पचास कर देंगे, पचास पॉइंट एक गलती रह गया यहाँ पे, ये मैंने फ्लोटिंग पॉइंट में वैल्यू नहीं लिया तो इसको फ्लोटिंग पॉइंट में करके उसका भी आउटपुट देख लेते हैं साथ के साथ में, क्योंकि मैंने वो आपको जीरो जीरो मिल रहा है ना जो यहाँ पे देखिए फोर्टी फाइव पॉइंट ज़ीरो, ये पॉइंट में वैल्यू इसलिए दे रहा है क्योंकि जो डाटा टाइप ले रखा है हमने डबल टाइप का ले रखा है और अभी मैंने फोर्टी फाइव पॉइंट फाइव किया है यहाँ पे। अगर आप इनको चेंज करेंगे तो एरर आएगा, आपको एग्जैक्ट वैल्यू नहीं मिल पाएगा। तो सैलरी जो हमने ले लिया है यहाँ पे, सैलरी को भी इंक्रीज़ कर दिया है, फिफ्टी पॉइंट फाइव कर दिया है यहाँ पे। और अल्फ़ाबेट जो था उसकी वैल्यू को भी जो हम चेंज कर देते हैं यहाँ पे, तो उसकी वैल्यू पहले ए था, तो उसकी वैल्यू पहले ए थी और उसकी वैल्यू अभी फ़िलहाल हम सी कर देते हैं यहाँ से, देन ये, और दोबारा से जो है इन सबको प्रिंट कर देते हैं। ये वाला पहली वाली वैल्यूज़ को प्रिंट करेगा जो यहाँ पे लिखी हुई है, और ये जो है हमारी मॉडिफाइड वैल्यूज़ को जो है प्रिंट करेगा। तो अगेन डीबग करते हैं अपने प्रोग्राम को एंड आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ये पहली वाली वैल्यूज़ भी लिया हम यहाँ पे, और उसके बाद जो हमने वैल्यूज़ को मॉडिफाई किया था वो वैल्यूज़ जो हमें यहाँ पे मिल पाई है। तो इसी तरीके से जो है आप अपने बहुत सारे प्रोग्राम जो है बना सकते हैं with the help of this. तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं या चैनल पर नए हैं तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके की प्रोग्राम सीरीज़ में और भी प्रोग्राम्स अभी आगे आने वाले हैं, अच्छे अच्छे प्रोग्राम्स, क्योंकि अभी फ़िलहाल जो है बेसिक प्रोग्राम्स जो हमारे चल रहे हैं, ताकि थोड़ी सी हमें क्लैरिटी मिल सके अच्छे से कि क्या कुछ प्रोग्राम के अंदर रहता है, ताकि आपको ज़्यादा दिक्कत ना आए आगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।